आग की चपेट में आने से पत्रकार नगर थाना धू-धू कर जल रहे हैं जो साथ तस्वीरों में हमारे पीछे देख सकते हैं कि दमकल की गाड़ियां पहुँच चुकिया है और आग पर कावू पाने के लिए हमारे पटना पुलिस तमाम पतादिकारी यहां दमकल की करने के लिए पतना की पुलीस और पत्रकार नगर की तमाम आधिकारी है जो अपने सारे टीम के साथ आग पर कावू पाने कि तमाम कोर्सिज की जा रही है और यह सब लोग को कहा जा रहा कि जो भीर है तो भीर में के दे Parl 이ो पेट तस्यूरों कि यह जो ने डंकल की गारी जो आग पर काबू पाने के लिए हां से जा रही है और यह साथ पिछा हमारे तस्वीर देख सकते हैं साब तस्वीर हो में कि जो आग कितनी बिहानक कुफ से है और वहां की डंकल गारी जो है पानी की पुलिसज़ुर आलीजल दम कल की गाड़ी जो आग पर काबू पकड़ी ऑग rescue are सब लोग सुरक्षित बाहर आ गया है कोई अभी कोई इसकी कोई नहीं है कोई इन्फरमेशन नहीं है पीछे माल खाने का समान की डैमेज हुआ है उसका भी हम लोग एसेस्मेंट कर रहे हैं कोई अभी हम लोग के देखते हैं कि का इसका अडिक आगा अविए तो लुग सां किया हुआ कितने लोग पसे थे मलखाना में आग लगे हुई हैं बहुत सारे काग्यात हैं तो लुक्सान कुछ हुआ है इस तरह के और करी तीन चार लोग तो सिवेली फसे हुए थे जिसमें से एक आर्मी को तो अग्रोलिक से रेश्कू करके निटाल लिया गया और बाकि तीन लोग को जैसे के आप देखना अब असपष्ट कारण नहीं है कि अधिन कारणों से लगे हैं दोनों संभानाएं हो सकती है कि सब्सक्राइब और मानोजरित भी हो तो अभी हम लोग अपरेशन करें अपरेशन परांती इस पन्दीने लेपाएं अग्मी शमन के लगवाद हमारी 25 गारी पहुँच हुई है दो रिस्कू के लिए हाइड्रोलिक पहुच हुई है दो बावजर पहुच हुई है मिस्ट टेक्रोणी बहां साहे हैं लगवाद 75 हमारे कर्वी लगातार काम कर रहा है और बहुत जल्दी हम लोगों ने जैसा कि आप पिछे में लगी हुई थी जो मलखाना है उसी में लग किस कारण से आख कारण आपरेशन के बाद ये लाइस के कमरों बता पाएंगे हैं